आठ अप्रेल सन 1857 इस्वी में अंग्रेजों के विरुथ विद्रोह करने पर मंगल पांडे को फासी दे दी गई थी 10 मई 1857 को मेरट में भारतिय सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुथ आंदोलन किया उन्होंने दिल्ली पर 11 मई को कबजा कर लिया और अंतिम मुगल शासक बहदुर्शाद जफर को भारत का शासक बना दिया सन 1857 में ब्रिटिश सरकार की जड़े हिलाने वाले प्रमुख्य नेता थे नाना साहिब, तात्या टूपे, बक्त खान, अजी मुल्ला खान, रानी लक्ष्मी बाई, बेगम हजरत महल, कुवर सिंग, मौलवी एहम दुल्ला, बहादुर खान और राव दुलाराम थे 1857 के आंदोलन में अत्यधीक उम्र होने के बाद भी, वीर कुवर सिंग ने ब्रिटिश रासन के खिलाफ बहादुरी के साथ युद्ध किया वीर कुवर सिंग का जनम बिहार के शहाबाद जिले के जगदीश पूर में संद 1782 इसवी में हुआ था उनके पिता का नाम सहब जादा सिंग और माता का नाम पंच रतन कुवर था वीर कुवर सिंग के पढ़ाई लिखाई के लिए उनके पिताजी ने घर पर ही व्यवस्था की थी वीर कुवर सिंग को घुर सवारी, तलवार बाजी, कुष्टी, आदिय कारे में बहुत मज़ा आता था जो आगे चल कर उनके स्वतंत्रता सेनानी बनने में सहायक सिद्ध हुए कुवर सिंग अपने पिता के तरह वीर, स्वाभिमानी और उदार थे पिता के मृत्यों के बाद 1827 इसवी में उन्होंने जगदीशपूर रियासत की जिम्मेदारी संभाली और ब्रिटिश हुकूमत से लोहा लेने का संकल्प लिया 25 जुलाई 1857 को दानापूरी की सैनिक टुकडी ने विद्रोह कर दिया और सैनिक सोन नदी पार कर आरा की ओर चल पड़े कुवर सिंग ने आरा पर विजय प्राप्त कर ली और उस समय आरा क्रांदी का मुख्य केंद्र बन गया लेकिन देशी सैनिकों में अनुशासन की कमी स्थानिय जमिनदारों का अंग्रेजों की साथ सहयो करना एवं आधुनिक्तम शस्त्रों की कमी के कारण अंग्रेजों ने जगदीशपूर पर कमजा कर लिया 13 अगस्त को जगदीशपूर में कुवर सिंग की सेना अंग्रेजों से परास्थ हो गए लेकिन इससे कुवर सिंग का आत्मबल तूटा नहीं और वे भावी संग्राम की योजना बनाने में तुरंत लग गए वो सासाराम से मिर्जापूर होते हुए रिवा, कालपी, कानपूर एवं लखनों तक गए लखनों से वो आजमगड़ गए उन्होंने आजादी की इस आग को बराबर जलाए रखा आजमगड़ की और जाने का उनका उद्देश था इलाबाद एवं बनारस पर आकरमन कर शत्रूओं को पराजित करना और जगदिशपूर पर अधिकार करना अंग्रेजों और कुवर सिंग की सेना के बीच घमासान युद्ध हुआ उन्होंने 22 मार्च 1858 को आजमगड़ पर कबजा कर लिया इस प्रकार अंग्रेजी सेना को हारते हुए वीर कुवर सिंग 23 अपरेल 1858 को स्वतंत्रता का जहंडा लहराते हुए जगदिशपूर पहुँच गये लेकिन इसके तीन दीन बाद ही 26 अपरेल 1858 को वीर कुवर सिंग का निधन हो गया वीर कुवर सिंग अत्यंत चतूर, साहसी और युद्ध कला में पूरी तरह कुशल योध्धा थे उन्होंने अनेकों बार अंग्रेजों को चमका दिया और उन्हें युद्ध में हराया एक बार गंगा नदी को पार करने के लिए अंग्रेज सेनापती डगलस को जूटी खबर में फसा कर अपनी सेना के साथ शिवराजपूर से गंगा नदी पार कर गये उन्होंने अनेक सामाजिक कार्य भी किये, स्कूलों के लिए जमीन दान दी, निर्धन व्यक्तियों की सहाय तकी, सडक निर्मान किया, कुएं खुदवाए, तालाब और जलाशे बनवाए व्यत्यंत उदार एवं समवेदंशिल व्यक्ति थे, आज भी लोक भाशाओं में वीर कुवर्सिंग का यशगान किया जाता है